सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर आप whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp में जब आप अपने whatsapp पर किसी को किसी को आप वॉइस मैसेज सेंड करने का ट्राई करते हैं या फिर कॉल करने का ट्राई करते हैं तो आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाते हैं नोट नाउ और कंटिन्यू का। अगर आपके सामने प्रॉब्लम आ रही है नोट नाउ और कंटिन्यू का, तो इसकी सॉल्यूशन क्या है? कुछ भी आप करेंगे तो आपके सामने ये आ जाएगा आपके whatsapp पर। तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ, परमानेंट सॉल्यूशन है। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो इसको सही करने के लिए आपको सिंपल सा काम करना है। एंड्रॉयड मोबाइल आपके पास तो सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर सर्च बार में आपको सर्च करना होगा whatsapp. तो मैनेज ऐप्स में आपको सर्च करना है whatsapp. whatsapp आ चुका है, यहाँ पर इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से ऑप्शंस दिखाएगा। तो यहाँ पर आपको ऐप परमिशंस देखने को मिल रहा है, ऐप परमिशंस को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ऐप परमिशंस को ओपन करेंगे, यहाँ पर बहुत सारी परमिशंस देखने को मिलेगी। जो मेन परमिशंस है Microphone Permissions, ये आपकी डोंट अलाउ होगी, इसको अलाउ कर दीजिएगा, देन बैक आ जाइएगा। फिर उसके बाद फ़ोन वाली परमिशंस होगी, इसको भी अलाउ कर दीजिएगा, ऐसे डोंट अलाउ पर होगा, इसको अलाउ करिएगा, देन उसके बाद बैक आ जाइएगा। तो आप यहाँ देखेंगे जितनी भी परमिशंस होंगी लगभग आपको सभी को अलाउ कर देना है। देन उसके बाद यहाँ से आना है आपको बैक। अब बैक आने के बाद आपको अपना whatsapp ओपन कर लेना है और किसी को भी कॉल या मैसेज, वॉइस मैसेज करके देख लेना है। अब देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है ये सब करने के बाद सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, love you.